नियाय पालिका के सबसे उचे अंग अर्था सर्वोच नियायले अब इसके गठन पर आते हैं अभी हमने तो यह समझा यह जाना कि भारत की नियाय व्यवस्था एकी कृत है अर्था सर्वोच नियायले के अंतरगत सब आते हैं हमने ये भी जाना कि भारत के जो न्याय पालिका है वह संगठित है और था थर्वोच न्यायला के अंतरगथी सभी न्याय संस्थाएं आती न्याय एक संस्थाएं आती हैं ये एक एकरित और इंटिग्रेटेड या संगठित न्याय पालिका के माइने जानने के बाल अब हम जाने के जो सर्वोच न्यायला है इसके क्या कारे है इसका गठन कैसे होता है सर्वोच न्यायले में कितने जज होते हैं composition of the supreme court that is the next topic that we have composition of supreme court यदि हम संगठन की बात करें तो उसमें पहला बिंदू रहता है उसकी कितनी संख्या होती है कितने जज होते हैं सर्वोच न्यायले में जजों की संख्या का भी थोड़ी देर पहले मैंने जिक्र किया जो वर्तमान हिस्सिती है वो मैंने बताई आपको कि 33 जजेज रहते हैं वर्तमान में हैं 34 का प्राउधान है इंक्लूडिंग मुख्य न्यायधीश उच्चतम न्यायले के न्यायधीशों की संख्या जो प्रारंभ में आठ थी समय के साथ बदलती गई और वर्तमान में 34 पहुंची है पदों की संख्या इन पदों की संख्या में घटाओ बढ़ाओ का कार्य का दाएरा संसद के कारिक्षेत्र में आता है अर्थात उच्चतम न्यायले के न्यायधीशों की संख्या में कोई भी कानूनी परिवर्तन यदि करना हो तो संसद उसमें कानून पारित करके उसे बदल सकती है इस पकार इस संसद के कारिक्षेत्र में है कि नियाय पालिका में सरवोच नियाले में कितने नियाय धीश हो लेकिन नियाय धीश की नियुक्त में नहीं है उसकी कोई भूमिका ये याद रखेंगे संख्या में उसकी भूमिका है जरूरत के अनुसार कितने नियाधीश चाहिए देश को सुप्रीम कोर्ट में जनता के प्रतिनिदियों के माध्यम से जानने के बाद वो उसका प्राधान करती लेकिन एक बार प्राधान हो जाता है तो किनकी नियुक्ति हो जो एक कंटेंशस मुद्दा रहा है थोड़ा विवाद आस्पद मुद्दा रहा है और 1973 तक वैसे देखा जाए सुतन्ता के पश्चात 1950 से 1973 के जो तेईस वर्ष थे उसमें एक बड़ी सतत परंपरा थी कि सुप्रीम कोर्ट में जो सीनियर मोस जज्ज था वरिष्ट तम ज जाज वह मुख्य नयाधिश बनता था लेकर 1973 में इस स्थिति बदली जब पहली बार तत्कालीन पथान मिंतरी श्रीमती इंद्रा गांधी ने सुप्रीम कोर्ट के चार वरिष्टतम जजों को के स्थान पर पांचवें जज को मुख्य नयाधिश बनाया जिनका नाम था श फिर एक ये जो परंपरा थी परानी वो तूटी और इस तरह की प्रथा जिसमें सीनियर मोस्ट जज को मुख्य नयाधिश ना बनाकर किसी और को बनाये गया बाद में एक दुबार और ये दुहराये गया और इसके कारण बार-बार इसके नियुक्ति को लेकर विवेचना विवाद और कुछ निर्णा होते रहे जो बदलते भी रहे नयाधिशों के नियुक्ति के लिए एक बात आ है नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं लेकिन नियुक्त करने से पहले जैसा मैंने बताया पूर में वह उच्चतम न्याले के न्याधीशों और उच्च न्याले के मुख्य न्याधीश इन से परामर्ष करता है, इतने लोगों से लगबक कंसल्ट करता है, और उसके बाद वो तै करता है कि किसे नियुक्त करना है, इस संब्ध में वरिष्टा करम को सामान नितिया ध्यान में रखा गया, जैसा मैंने बताया 1973 तक, लेकिन ये परंपरा रही, जो तूटी गई और उसके बाद कुछ परिवर्तन भी आया, संब्धानिक परिवर्तन आया और फिर आज वर्तमान में कॉलेजियम की प्रता है, अन्य निया धीशों की नियुक्ति जो होती है, अन्य निया धीशों की नियुक्ति उच्चतम नियाले के मुख्य निया धीश के परामर्श से होती है, अन्य न्याधीशों की नियुक्ति उच्चतम न्याले के मुख्य न्याधीश से प्रामर्श से होती है और राश्पती ही करता है सम्विधान के निसार न्याधीशों की नियुक्ति राश्पती द्वारा किये जाने की व्यवस्था है लेकिन व्यवहार में जैसा हमने व्यकारिपालिका के अध्यान के समय पढ़ा कि व्यवहार में देखा जाया तो राश्यपती नाम मातर के लिए है असली तक ताकत तो मंत्री परिशत के हाथ में, मंत्री मंडल के हाथ में है राजन्यतिक कारिपालिका के हाथ में है तो ऐसे ही व्यभार में इन नियुक्तियों का निर्णे प्रधान मंत्री लेते हैं और राश्पति उनके प्रामर्श से कारे करता है अब ऐसा जब होता है नियुक्ति के मामले में तो वहाँ पेट टकराहट होती है मंत्री परशद के द्वारा प्रस्तावित नाम मंत्री मंदल द्वारा प्रस्तावित नाम और कोलेजियम द्वारा प्रस्तावित नाम अब एक प्रसा चल पड़ी है जिसमें कोलेजियम को समुचित इस्थान दिया गया है और यह प्रक्ता के आगे बढ़ने का कारण ये है कि न्याय पालिका को स्वतंत्र रखने का स्वतंत्र बनाये रखने के प्रयास के तहट इसे एक कदम देखा गया यो ग्यताएं क्या होंगे नियाधीश बन कौन सकता है ये एक बहुत महत्पूर्ण चीज है किसे नियाधीश बनाया जा सकता पहला भारत का नागरिक हो दूसरा अधिक्तम आयू 65 वर्ष हो उम्र के मामले में अधिक्तम आयू 65 वर्ष देखिए बाकी जो हमने राष्टपती उपराष्टपती और यह सब पढ़ा मंत्री परिशाद और सांसाद और विधान सभा सदस्य इनकी नियूनितम आयू के बारे में पढ़ा इनकी आयू जब भी हमने पढ़ी तो योगिता के नाम पर हमने पढ़ा कि नियूनितम आयू य होनी चाहिए पचीस वर्ष है कुछ मामलों में कुछ मामलों में तीस वर्ष है और कुछ मामलों में पैंतिस वर्ष है जो आपको अब तक याद हो जाना चाहिए उसी श्रिंखला में आपको याद करना होगा कि निया जीशों की नियुक्त के लिए अधिक्तम सीमा तै की गई है नियुनितम नहीं अर्थाद अधिक तम वे 35-65 वर्ष के हो 65 से कम रिटायर्मेंट के समय 65 होना चाहिए तीसरी योगिता जो इनके लिए अहरता चाहिए वह है कि ये व्यक्ति वही हो सकता है जो किसी उच्च न्यायले अथवाद दो या दो से अधिक न्यायलें में कम से कम पांच वर्ष तक न्याय धीश का पद सुशोभित कर चुका हो सुनने की समझने की कोशिश करें दो शर्ते इसमें हैं या तो वह उच्छ न्यायले में और किसी भी उच्छ न्यायले में एक वर्ष एक उच्छ नयायले एक से ज़्यादा या दो से अधिक अन्यन किसी नयायले में निरंतर पांच वर्ष नयायधिश के पद पर कारिकर चुका हो इन दोनों में से कोई सी एक शर्थ को पूर्ण करता हो या किसी उच्छ नयायले में या किसी अन्यन नयायले में दस वर्ष की वकालत कर चुका हो नयायधिश होने के लिए यदि नयायधिश को बनाना है तो पांच वर्ष की सतत सेवा दिया हो नयायधिश के नाते चाहे दो नियायले में अलग-अलग दो से ज़्यादा या एक उच्छ नियायले में लेकिन यदि कोई वकील का नामित करना चाहते हैं तो जरूरी है कि वह वकील कम से कम दस वर्ष के लिए वकालत किया हो किसी उच्छ नियायले में या अन्य नियायले में अन्य नियालियों से तत पर है जिला नियाल है यहां पर वह सेवा दिया हो यह दि दस वर तो उसे नियाधीश के पतपरनीत किया जा सकता है या अथवा राष्ट्रपती की राय में वह व्यक्ति एक पारंगत विधिवेत्ता हो यह बहुत आवश्यक है समझने के लिए राष्ट्रपती की राय में पारंगत विधिवेत्ता से अर्थ है कानून का ग्याता इसके अर्थ है हुए कि जरूरी कि वह नियाधीश रहा हो जरूरी कि वह वकालद किया हुआ हो यदि वह एक प्रसिध्ध विधिवेत्ता है कानूनों की व्यak्या करने में पारंगत है तो उसे भी राष्टपती नियाधीश बना सकते हैं ऐसे कौन लोग हो सकते हैं जो नियाधीश ना भी हो और वकालत ना भी किये हो और फिर भी नियाय के मामले में विधिवित्ता की रूप में जाने जाते हूं रिसर्च स्कॉलर्स जो ला के ख्षेतर में कानून के ख्षेतर में सतत रूप से गहन अध्यान करते हुए जुड़े हुए हैं और हो सकता है प्रोफेसर्स हो या लॉफ एकल्टी में कहीं किसी विश्व दियाल है किसी अन्य सर पे काम कर रहे हूं और बहुत नाम कमादा हूं तो इस प्रकार हम देखते हैं कि तीन जो सामान अहरताओं के अलावा उसकी कुछ तीन अहरताओं में अथ्वा लगा हुआ है अथ्वा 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 ये आप याद रखेंगे जरूर ये ये इसकार्थ ये नहीं है कि उसे ये छैयों अहरताओं पूरी करनी हो नहीं पहली तीन और इसके बाद बाकी में से योग्यताओं से वाकिफ होने के बाद जब उसका उसकी नेक्ति होती है तो सबसे सरप्रथम उसे शपत लीनी होती है और शपत किसके सामने राष्टपति के सामने पद ग्रहन करने से पूर्व राष्टपति के समक्ष अपने पद की शपत लेनी होती है तो अगला जो बिंदू जो हमको समझना है वह है शपत ग्रहन जिसमें पद और गोपिनीता की वह शपत लेता है निश्ठा की शपत लेता है इमांदारी की शपत लेता है और जिस दिन से शपत लेता है उस दिन से इसका कारेकाल शुरू तो इसका कारेकाल अगला बिंदू है जैसा मैंने पहले बताया 65 वर्ष की आयू तक वह नियाधिश रह सकता है अधिक्तम 65 वर्ष की आयू तक वह नियाधिश रह सकता है अर्था किदी 64 वर्ष की आयू में वह नियाधिश नियुक्त हुआ तो एक वर्ष की सेवा देगा नियाधिश के नाते चाहे तो नयाधीश त्याक पत्र भी दे सकता है इससे पूर यदि किसी को किसी कारणवश अपनी सिवा से हटना है तो त्याक पत्र दे के ऐसा कर सकता है स्वेच्छा से त्याक पत्र दे के अब अंतिम बिंदु है महाभीयोग महाभियोग के बारे में पूर में विस्तार से बताया जा चुका है अंग्रेजी में जिसे impeachment कहते है और महाभियोग सामान नित्या राष्टपती के लिए और मुख्य नयाधीश के लिए होता ये प्रावधान इसलिए किया गया है कि इनको नियुक्त तो किया जा सकता है किया जाता है कारेपालिका के द्वारा पर हटाने की प्रक्रिया काम्प्लेक्स की गई है थोड़ी कठिन कर दी गई क्यों ताकि उन्हें किसी भी प्रकार से सरकार के दबाव का भै न रहे महाभियों की प्रक्रिया क्या और कैसे होती है यदि संसद के दोनों सदन अलग-अलग अपने कुल सदस्यों के बहुमत तथा दोनों सदनों के बैठक में उपस्थित मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से एक प्रस्ताव पारित कर दे जिसमें इसको अयोग्य या आपत्ति जनक आचरण करने का प्रमार दे दें तो उसे अपने पक्ट से त्याग देना होता है भाशा को समझें ज्यान देने लएक बात जो है वो है कि सदन के दोनों सदनों की अलग-अलग जो संख्या है उसका बहुमत और साथ ही दूसरी शर्थ यह है कि जो उपस्थित हैं अलग-अलग उपस्थित सदस्थों का दो तिहाई सदस्थे यदि इनके आपत्ति जनक आचरन करने वाला प्रमानित कर देते हैं तो भारत के राश्पति के आदेश से उस नियाधीश को पद से हटाय जा सकता है उसे हटना होगा हाँ, महाभियोग का जब आरोप लगता है तो नियाधीश को अपना पक्ष रखने का पूरा अवसर भी मिलता है ऐसा नहीं है कि सदन के किसी सदस्थ ने एक प्रक्रिया के तहट कानूनी प्रक्रिया के तहट आरोप लगाया और उसके बाद सदन ने से नियमा नुस्तार पारित कर दिया लेकिन उसको मौका नहीं मिला अपनी बात रखने का ऐसी स्थिति में यह नियाचित नहीं होगा भारत के संदर में जड़ी बात करें तो नियाचिश के मामले में एक ही बार महाभियोग के प्रक्रिया की बात आई थी शुरू होने की 1992-1993 के आस पास जब जस्टिस रामस्वामी पर महाभियोग का आरोप लगाते हुए उनके आचरण पर आरोप लगाते हुए महाभियोग का पस्ताव सदन में गया था और काफी मामला आगे बढ़ गया लेकिन एक जगह आकर सदन में वे जो बहुमत दल था उसने इसे खारिच कर दिया खारिच कर दिया आरथात इस पर बहुमत नहीं दिया तो बात वहीं खतम हो गई लेकिन किसी पर भी अभी तक भारत में महाभियोग का आरोप सिधनी हुआ है ये असफल प्रयास जो था नयाधीश के वुरुद 1999 में पहली बार संसद के 108 तदस्यों ने सरोच नयाले के माननी नयाधीश को हटाने के प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किया माननी नयाधीश का नाम था नयायमूर्ति रामस्वामी एक सो आठ सरजस्यों के द्वारा हटाने का प्रस्ताव जाता है आरोप क्या था इन पर आरोप था कि पंजाब उच नयायले के मुख्य नयाधीश के रूप में अर्थात सरोच नयायले में सरोच नयायले की सेवा में आने से पूर्व जब वे पंजाब हाईकोर्ट के मुख्य नयाधीश थे तो उन्होंने कुछ वित्तिय अनिमित ताएं की थी अर्थात पैसे को लेकर कुछ धांदलियों का आरोपन पर लगा इस आरोप के साथ जब प्रस्ताव जाता है तो प्रक्रिया शुरू होती है महाभियोप की सर्वच नयायले के नयाधीशों की एक उच्च तरी समिती गठित होती है और वह समिती नयायमूर्थी रामा स्वामी को पंजाब और हर्याना के मुख्य नयाधीश के द्वारा के नाते कि सारवजनिक धन का निजी उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल करने का अरूप साबित होता है अर्था पब्लिक मनी का उपयोग प्राइवेट परपस के लिए और ये भी पाए गया कि उन्हेंने सम्वैधानिक नीमों की धज्या उडानी और ऐसा करते हुए अपने नैतिक दाहितु का पालन नहीं किया बलकि नैतिक पतन की पराकाश्था और साथ ही पद का जान बूच कर दुरुपयोग इस तरह के आरोप इन पे लगाए गया संपत्ति के मामले में और इसके साथ ही साथ नैतिक पतन के मामले में ये दो आरोप तीन आरोप जो लगाए गये इसका दोशी उस ज्याँच समीति ने पाया जिसका निर्मान सरवच नैले ने किया था और इसमें सरवच नैले के नयाधीश थे इतने कठोर आरोप के बाद भी रामा स्वामी पर संसद में महाभियोक शिद्ध नहीं हो सका और इसका कारण जैसा मैंने बताया कि प्रस्ताओ के पक्ष में सदन में मौझूद और मतदान करने वाले सदस्यों के जरूरी दो तिहाई मत तो पड़े लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने सदन में मतदान में भाग नहीं लिया पार्टी जो थी जिसने मतदान में भाग नहीं लिया वह कॉंग्रेस पार्टी थी और मतदान में भाग ना लेते हुए जो महाभियोक प्रस्ताओ के लिए जो एक महत्पूर्ण शर्थ है कि सदस्यों की बहुमत संख्या उसे पारित करे वह बात्षा वही नहीं हो पाया प्रस्ताव को सदन की कुल सदस्यों की संख्या में आधे का समर्थन नहीं मिल पाया यद्यपी उपस्थित सदस्यों की का दो तिहाई समर्थन मिल गया था परिणाम क्या हुआ कि रामा स्वामी पर जो महाभ्योग का आरोप लगा था वह संसद में सिद्ध नहीं हो पाया और वे बचन कले लेकिन किसी नियाएधीश पर इतना आरोप लगना भी बहुत बड़ी शंकाएं प्यदा करता है और नियाएधीश पर एक बहुत बड़ा प्रश्पचन लगाता है अगला बिंदु महाभ्योग के अचफल प्रयास को जानने के बाद वेतन भत्ता उनको वेतन कितना मिलता है जो नियाएधीश का वेतन आधी होता है वह समय समय पर संसद के द्वारा निश्चित किया जाता है और जिसा मैंने कहा प्रयास रहता है कि नियाए धीशों का वेतन और भत्ता पर्याप्त हो ताकि वे भष्टाचार के लिए विवश्चना हों सम्मान जनक हो ताकि उनकी निष्ठा प्रतिष्ठा बनी रहे तो इस पकार वेतन और भत्ता संसद के द्वारा समय समय पर तैक किया जाता है